आईसीसी वनडे विश्व कप 2023 की नवीनतम अपडेट में आपका स्वागत है। हाल ही में हुए दक्षिण अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच के मैच में हमने एक रोमांचक अनुभव देखा जिसने क्रिकेट प्रेमियों को अपनी सीटों की कसौटी पर बैठा दिया। दक्षिण अफ्रीका की प्रभावशाली प्रदर्शन ने बांग्लादेश को हिला डाला और अंक टेबल को हिलमिलाकर रख दिया, सेमीफाइनल के लिए दरवाजे खोल दिए। चलिए इस रोमांचकारी मैच की हाइलाइट्स पर ध्यान केंद्रित करें। दक्षिण अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का चुनाव किया और बांग्लादेश के खिलाफ तीन सौ बयासी रनों का भारी लक्ष्य तय किया। जवाब में बांग्लादेश ने केवल 233 रन बनाए, अंततः एक सौ उनचास रन से मैच हार गए। बांग्लादेश के महमूदुल्लाह रियाद द्वारा बनाए गए 111 रन भी जीत नहीं संभाल सके, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका की शानदार प्रदर्शन ने क्विंटन डिकॉक की शानदार एक सौ चौहत्तर और हेनरिक क्लासेन की 90 रन की उत्कृष्ट प्रदर्शन की जीत को सुनिश्चित कर दिया। चलिए मैच के महत्वपूर्ण पलों पर नजर डालते हैं। दक्षिण अफ्रीका ने शुरुआत में दो झटकों से सामना किया, जहां रीस हेंड्रिक्स और रसी वान डर डुसेन ने सस्ते में आउट हो गए। हालांकि क्विंटन डिकॉक की अविचल एक सौ चौहत्तर रन की पारी और कप्तान मार्करम के महत्वपूर्ण 60 रन ने दक्षिण अफ्रीका को तीन सौ बयासी के भारी स्कोर तक पहुंचाया। महत्वपूर्ण लक्ष्य की पीछा करते हुए बांग्लादेश ने मजबूत साझेदारी स्थापित करने में संघर्ष किया, शुरुआत में ही महत्वपूर्ण विकेट खो दिए। महमूदुल्लाह के साथ मेहदी हसन और मुस्तफिजुल।